और चलिए अब खबर बुलंड शेहर से है जहां डीजे की धुन पर पुलसकर्मियों ने डांस किया उनके डांस का जो वीडियो है शोसी मीडिया पर बारल हो रहा है कावडियों के स्वागत में डीजे की धुन पर पुलसकर्मियों ने डांस किया है बुलन शेहर के गुलावथी का ये बारिल वीडियो बता जा रहा है जो इस वक्त आप प्री टेलिवीजू स्क्रिंग पर देख रहे हैं तेंगे किस तरीके से कावडियों का स्वागत यहां पर किया गया है और डीजे की धुन पर कुल सकर भी डांस कर रहे हैं चुले आगे बढ़ते हैं त्योहारों का मौसम शुरू हो चुका है और ऐसे में यूपी पुलिस चौकसी बरत रही है किसी तरह की कोई घटना ना हो इसके लिए फ्लाग मार्च भी निकाला जा रहा है मौक जुल भी हो रही है सूबे में शांती में विवस्ता बनी रहे इसके लिए पुलिस धर्म गुरूं के साथ मन्थन भी कर रही है बिलकुल अगुंचन देखिए, इसके लिए पुलस मन्थन कर रही है, तैयारियां कर रही है और वो तैयारियां दिखाई कैसी दे रही है, यह रिपोर्ट देखिए. क्योहारों का मौसम है, ऐसे में सूबे की कानून व्यवस्ता चुष्ट दुरुस्त रहे, सरकार और पुलिस की ये कोशिश रहती है. लखनों में कानून व्यवस्ता चाक चुष्ट बन रहे, इसके लिए पुलिस लाइन में दंगा नियंत्रड की मौक ड्रिल कराई गई. जवानों को आसू गैस, रबर गन, बुलेट गन समेत कई हत्यारों की ट्रेनिंग दी गई. यही नहीं, महर्रम के मद्दे नजर पुराने लखनों में पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला. बीजीपी पश्चिमी डॉक्टर एस चनप्पा के नित्रितों में भारी संख्या में पुलिस बल सणकों पर उत्रा. भूटर और सायरन बजाते हुए फ्लैग मार्च चरक चौराहे से शुरू होकर पाटा नाला, बजाजा, मेफियरती राहा, लखास होते हुए थुरिया गंज पर जाकर खत्म हुआ. महर्रम, रक्षाबंधन, स्वतंत्रता दिवस के मद्दे नजर लखनों में कानुन व्यवस्था चुस्त है, इसके बावजूद पुलिस को ताही नहीं बरतना चाह रही है. ऐसे में धर्म गुरूं के साथ बैठकों का दौर भी जारी है. यूरो रिपोर्ट एबी पी गंगा